Himachal Pradesh के 12 जिलों की अड़सठ विधानसभा सीटों पर 12 नवंबर को छियासठ परसेंट के लगभग मतदान हुआ। राष्ट्रीय सट्टा बाजार ने इन सभी अड़सठ विधानसभा सीटों के प्रत्येक मतदान बूथ पर पहुंचकर एक सर्वे रिपोर्ट तैयार की है, जिसको देखने के बाद कई बड़े-बड़े नेताओं और मंत्रियों की नींद उड़ी हुई है। शुरुआत करते हैं Himachal Pradesh के कांगड़ा जिले की 15 विधानसभा सीटों से। Himachal में माना जाता है कि कांगड़ा जिले में जिस भी राजनीतिक पार्टी का पलड़ा भारी रहता है, वही राजनीतिक पार्टी Himachal Pradesh की सीएम गद्दी पर कब्जा करती है। इस तरह की धारणा कांगड़ा जिले को लेकर के Himachal Pradesh की जनता में बनी हुई है। कांगड़ा जिले की एक सीट अन्य के खाते में राष्ट्रीय सट्टा बाजार अपनी सटीक सर्वे के अनुसार डाल चुका है, जबकि आम आदमी पार्टी का कांगड़ा जिले में कोई भी खाता खुलने का अनुमान नहीं लगाया गया है। आम आदमी पार्टी और केजरीवाल को सट्टा बाजार जीरो सीटें दे रहा है, जबकि Congress यहां पर पांच विधानसभा सीटों पर कब्जा करती हुई साफ-साफ दिखाई दे रही है। राष्ट्रीय सट्टा बाजार की सटीक सर्वे के अनुसार या एक्जिट पोल जिसे कह सकते हैं, कांगड़ा जिले की पांच विधानसभा सीटों पर Congress का कब्जा रहेगा और वहीं नौ विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी कब्जा करती हुई सट्टा बाजार की सर्वे के अनुसार दिखाई दे रही है। राष्ट्रीय सट्टा बाजार ने अपनी सटीक और अंतिम सर्वे में भारतीय जनता पार्टी को कांगड़ा जिले की पंद्रह सीटों में से नौ सीटें सौंप दी है और पिछली बार 2017 में कांगड़ा जिले की 11 विधानसभा सीटों पर BJP ने कमल खिलाया था, जिसको ध्यान में रखें तो दो सीटों का BJP को नुकसान हो रहा है, लेकिन बढ़त यहां पर कांगड़ा में BJP बनाती हुई सट्टा बाजार की सर्वे में दिखाई दे रही है। लाहौल और स्पीति जिले की एक ही विधानसभा सीट है, ये पिछली बार भी BJP के हाथ में थी और इस बार राष्ट्रीय सट्टा बाजार की सर्वे के अनुसार BJP लाहौल और स्पीति की एक विधानसभा सीट जो है उस पर कब्जा करती हुई साफ-साफ दिखाई दे रही है। कुल्लू जिले की चार विधानसभा सीटों की चर्चा करें तो राष्ट्रीय सट्टा बाजार ने कुल्लू जिले की एक भी सीट पर आम आदमी पार्टी या अन्य का कब्जा होने वाला अनुमान नहीं लगाया है। केजरीवाल और अन्य का यहां पर पूरी तरह से सुपड़ा साफ होता हुआ सट्टा बाजार की सर्वे में दिखाई दे रहा है, जबकि एक सीट पर Congress कब्जा करती हुई दिखाई दे रही है। कुल्लू की एक विधानसभा सीट पर Congress को सफलता मिलने का अनुमान लगाया गया है। सट्टा बाजार की ताजा और सटीक सर्वे के अनुसार, एग्जिट पोल्स के अनुसार भारतीय जनता पार्टी कुल्लू जिले की तीन विधानसभा सीटों पर कब्जा करती हुई राष्ट्रीय सट्टा बाजार की सर्वे के अनुसार दिखाई दे रही है। फलोदी सट्टा बाजार की सर्वे ने तीन सीटें कुल्लू जिले की भारतीय जनता पार्टी की झोली में डाल दी है। तीन सीटों पर BJP कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। अगले जिले हमीरपुर जिले की पांच विधानसभा सीटों की तरफ बढ़े तो यहां पर आम आदमी पार्टी और अन्य का खाता खुलता हुआ भी सट्टा बाजार की सर्वे में दिखाई नहीं दे रहा है। आम आदमी पार्टी और अन्य को जीरो सीटें दी गई है, जबकि Congress यहां पर एक विधानसभा सीट पर कब्जा कर सकती है। हमीरपुर जिले की एक विधानसभा सीट राष्ट्रीय सट्टा बाजार की सटीक सर्वे में जो Congress के खाते में डाल दी गई है, एक सीट पर Congress काबिज होगी, तो वहीं हमीरपुर की चार विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। राष्ट्रीय फलोदी सट्टा बाजार की अंतिम और लेटेस्ट सर्वे के अनुसार चार विधानसभा सीटों पर BJP कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। ऊना जिले की पांच विधानसभा सीटों की तरफ बढ़े तो यहां पर अन्य और आम आदमी पार्टी का पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है। Congress यहां पर चार विधानसभा सीटों पर कब्जा कर सकती है। चार विधानसभा सीटें Congress के खाते में ऊना की राष्ट्रीय सट्टा बाजार डाल चुका है, जबकि एक सीट पर भारतीय जनता पार्टी ऊना में कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। राष्ट्रीय सट्टा बाजार की ताजा और सटीक सर्वे के अनुसार एक सीट BJP के खाते में जा रही है। बिलासपुर जिले की चार विधानसभा सीटों की तरफ बढ़े तो यहां पर भी आम आदमी पार्टी, केजरीवाल और अन्य का पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है। राष्ट्रीय सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार जीरो सीटें आप और अन्य को दी गई है, जबकि एक सीट पर Congress कब्जा करती हुई साफ साफ दिखाई दे रही है। राष्ट्रीय सट्टा बाजार के अनुसार बिलासपुर की एक विधानसभा सीट पर Congress को सफलता मिलने का अनुमान राष्ट्रीय सट्टा बाजार ने लगाया है। वहीं भारतीय जनता पार्टी बिलासपुर की तीन विधानसभा सीटों पर आसानी से कब्जा कर सकती है। राष्ट्रीय सट्टा बाजार की ताजा और सटीक सर्वे में बिलासपुर की तीन सीटों पर BJP कमल खिलाने में कामयाब होगी। वहीं शिमला की आठ विधानसभा सीटों की चर्चा करें तो यहाँ पर अन्य के खाते में एक सीट जाती हुई दिखाई दे रही है। सीपीएम एक सीट पर कब्जा यहां पर कर सकती है, लेकिन केजरीवाल का यहां पर शिमला में पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है। Congress शिमला की तीन विधानसभा सीटों पर कब्जा करने में समर्थ हो सकती है। इस तरह का अनुमान राष्ट्रीय सट्टा बाजार द्वारा लगाया गया है। सट्टा बाजार के अनुसार तीन सीटें Congress के खाते में, जबकि चार सीटों पर भारतीय जनता पार्टी कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। शिमला की चार विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी का कब्जा रहने वाला अनुमान लगाया गया है। चंबा जिले की पांच विधानसभा सीटों की चर्चा करें तो यहां पर भी आम आदमी पार्टी और अन्य का सुपड़ा साफ हो चुका है। Congress यहां पर दो सीटों पर कब्जा कर सकती है। चंबा जिले की दो सीटें राष्ट्रीय सट्टा बाजार ने Congress की झोली में डाल दी है, जबकि तीन विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी चंबा में कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। इस तरह का अनुमान राष्ट्रीय फलोदी सट्टा बाजार द्वारा लगाया गया है। मंडी जिले की दस विधानसभा सीटों की चर्चा करें तो यहां भी कांटे की टक्कर है, लेकिन आप और अन्य को जीरो सीटें यहां पर राष्ट्रीय सट्टा बाजार दे रहा है। केजरीवाल का यहां पर सुपड़ा साफ हो चुका है। Congress एक सीट पर यहां पर कब्जा कर सकती है। मंडी की एक सीट Congress की झोली में राष्ट्रीय सट्टा बाजार की सर्वे में डाल दी गई है, जबकि BJP मंडी की नौ विधानसभा सीटों पर एक तरफा कब्जा कर सकती है। मंडी की नौ सीटें राष्ट्रीय सट्टा बाजार अपनी सर्वे के अनुसार BJP को दे रहा है। BJP नौ सीटों पर यहां पर कब्जा कर सकती है। सोलन जिले की पांच विधानसभा सीटों की चर्चा करें तो यहां पर अन्य के खाते में या आम आदमी पार्टी के खाते में जीरो है। Congress यहाँ पर चार सीटों पर कब्जा करेगी। सोलन में Congress ने पूरी तरह से एक तरफा जीत दर्ज कर ली है और चार सीटों पर कब्जा कर लिया है। सट्टा बाजार के अनुसार चार सीटें Congress के खाते में जाएगी, जबकि एक सीट भारतीय जनता पार्टी के खाते में आने की उम्मीद है। सोलन की पांच विधानसभा सीटों में से सिर्फ एक सीट पर BJP कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। किन्नौर जिले की एक विधानसभा सीट पर आम आदमी पार्टी और अन्य का सुपड़ा साफ हो चुका है। भारतीय जनता पार्टी को किन्नौर की एक सीट है वो राष्ट्रीय सट्टा बाजार फिलहाल सर्वे में दे चुका है। सिरमौर जिले की पांच विधानसभा सीटों की चर्चा करें तो यहाँ पर अन्य के खाते में जीरो सीटें राष्ट्रीय सट्टा बाजार अपनी स्टीक सर्वे में दे रहा है, या कह सकते हैं राष्ट्रीय सट्टा बाजार के एक्जिट पोल में जीरो सीटें अन्य को, जबकि Congress को यहाँ पर एक सीट पर जो सफलता मिलने का अनुमान राष्ट्रीय सट्टा बाजार द्वारा लगाया गया है। भारतीय जनता पार्टी सिरमौर की चार विधानसभा सीटों पर कब्जा कर सकती है, इस तरह का अनुमान राष्ट्रीय सट्टा बाजार द्वारा लगाया गया है। Himachal Pradesh की टोटल तेरह विधानसभा सीटें ऐसी है जहां पर कांटे की टक्कर हो रही है, लेकिन दो तीन जिलों में BJP और Congress दोनों ही पार्टियों की तरफ से एक तरफा कब्जा करने की बात भी राष्ट्रीय सट्टा बाजार की स्टीक सर्वे में कही गई है। इस सर्वे को आसान भाषा में समझें तो राष्ट्रीय सट्टा बाजार ने Himachal Pradesh की जीरो से दो सीटें अन्य के खाते में डाल दी है। सट्टा बाजार के अनुसार जीरो से दो सीटों पर अन्य का बीज होगा, लेकिन यहां पर आम आदमी पार्टी का पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है। सट्टा बाजार के अनुसार जीरो सीटें आम आदमी पार्टी को दी गई है, जबकि Congress बाईस से पच्चीस सीटों पर कब्जा कर सकती है। Himachal Pradesh की बाईस से पच्चीस सीटें हैं वो Congress के खाते में सट्टा बाजार डाल चुका है, जबकि भारतीय जनता पार्टी बयालीस से पैंतालीस विधानसभा सीटों पर कब्जा कर रही है। राष्ट्रीय सट्टा बाजार के एक्जिट पोल या सर्वे रिपोर्ट कह सकते हैं जिसे, उसमें बयालीस से पैंतालीस सीटें BJP के खाते में राष्ट्रीय सट्टा बाजार डाल चुका है। और Himachal में सरकार बनाने के लिए पैंतीस का बहुमत आंकड़ा चाहिए। ऐसे में राष्ट्रीय सट्टा बाजार Himachal Pradesh में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बना रहा है। राष्ट्रीय सट्टा बाजार की ताजा और लेटेस्ट सर्वे के अनुसार डबल इंजन की सरकार Himachal Pradesh में बनती हुई साफ-साफ दिखाई दे रही है।